घर और किचन के काम कुछ ऐसे काम होते हैं जिन्हें हम कितना भी संभालने की कोशिश करें, जल्दी से जल्दी काम करने की कोशिश करें, लेकिन कुछ ना कुछ गलती हमसे हो जाती है। तो ऐसे ही यूजफुल टिप्स एंड ट्रिक्स लेकर आई हूँ जिससे आपकी घंटों का काम मिनटों में हो जाएगा और आपका एक भी पैसा खर्च नहीं होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। कई बार हमारी गैस जब गंदी हो जाती है और इसे हम साफ करना चाहते हैं, पानी डालकर साफ जब करते हैं ना, तो आपने देखा होगा इसके जो गैस बर्नर है उसमें पानी चला जाता है। तो एक बहुत बढ़िया सा टिप बता रही हूँ आपको, जिससे आपकी गैस भी साफ हो जाएगी और इसके अंदर पानी भी नहीं जाएगा। अब देखिए यहाँ पर आपको क्या करना है दोस्तों, जब भी आप इसको साफ करें ना, आपको एक छोटा सा काम करना है, लेना है कटोरी। तो जो बड़ी कटोरी होती है वो बड़े बर्नर के लिए, छोटी कटोरी होती है वो छोटे बर्नर के लिए, और इस तरह से इसके ऊपर आपको रख देना है। इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, इस तरह से पानी डालना है और पानी डालने के बाद आराम से आप इसकी सफाई कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर कर रही हूँ, आप देख ही सकते हैं। बस अच्छे से अपनी गैस को साफ कर लीजिए, आपके बर्नर में बिल्कुल भी ना पानी जाएगा ना साबुन जाएगा। तो मैं अच्छे से यहाँ पर रगड़ लेती हूँ, इसके बाद फिर मैं आपको दिखाऊंगी। अब देखिए मैं यहाँ पर पानी डाल रही हूँ ना, और बिल्कुल भी हमारे जो गैस के बर्नर हैं उनके अंदर पानी नहीं जाने वाला है। बहुत ही यूज़फुल ट्रिक है दोस्तों, जब भी आप इस तरह से गैस को साफ़ करें इस ट्रिक को ज़रूर से यूज़ कीजिएगा। अब हमें क्या करना है, अच्छे से गैस को साफ़ कर लेना है। वीडियो अच्छा लगे तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए मैं यहाँ पर आपको पूरी अच्छी तरह से साफ़ करके फिर दिखाती हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने गैस को अच्छे से साफ़ कर लिया और ये देखिए हमारे बर्नर पे बिल्कुल भी पानी नहीं गया है। बहुत ही यूज़फुल सा आइडिया है, जब भी आप गैस साफ़ करें तो इसको एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा, आपको इतना पसंद आएगा ना कि हर बार आप इस ट्रिक का यूज़ करेंगे। तो चलिए फटाफट से अपना अगला ट्रिक भी देख लेते हैं। दोस्तों अगले ट्रिक में मैंने यहाँ पर एक प्याज लिया है और प्याज लेने के बाद हम क्या करेंगे, इसको छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। मतलब बीच से इस तरह से कट कर देंगे, बहुत ज़्यादा छोटे टुकड़े भी हमें इसके नहीं करने हैं। इसके बाद इसकी एक-एक कली को आपको अलग कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने पहले से ही एक छोटा सा प्याज कट करके रखा है। अब फटाफट से मैं इसकी कलियों को अलग कर लूँगी। दोस्तों ये जो ट्रिक है आपके हमेशा काम आएगी और बहुत ही यूज़फुल है। अब लेना है आपको एक सेफ्टी पिन और सेफ्टी पिन में ये जो इसकी कलियां हैं उनको इस तरह से पिरो देना है। ये देखिए इस तरह से आप पिरो दोगे ना तो एक माला जैसी, मतलब एक चेन जैसी ये बनके तैयार हो जाएगी। मतलब सारी जो कलियां हैं वो सेफ्टी पिन के अंदर ही रहेंगी। अब दोस्तों इसको अच्छे से आपको क्या करना है, लॉक कर देना है और इस तरह से लॉक करने के बाद आप इसे अपनी किचन में कहीं भी हैंग कर सकते हैं। अगर आपकी किचन में बहुत ज़्यादा छिपकलियाँ रहती हैं ना तो ये ट्रिक आपके बहुत ज़्यादा काम आएगी, क्योंकि प्याज की जो गंध होती है छिपकलियों को बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होती और वो इस तरह से प्याज लटकाने से किचन के अंदर बिल्कुल भी नहीं आती है। छोटा सा ट्रिक है लेकिन बहुत ही ज़्यादा काम का है। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं अपना अगला ट्रिक। कई बार दोस्तों हम लोगों के पास इस तरह के पुराने चार्जर तो होते ही हैं और इन्हें हम बेकार समझ के फेंक देते हैं, लेकिन इस तरह के जो भी पुराने आपके पास चार्जर हो ना तो इन्हें कभी भी मत फेंकिए, बल्कि बहुत अच्छी तरह से आप इन्हें यूज़ कर सकते हैं। इनमें से एक आइडिया आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ। तो देखिए सबसे पहले मेरे पास यहाँ पर बेकार पड़ा पुराना चार्जर है तो मैं इसका ये जो लट्टू है ना, इसको निकाल लूँगी। अक्सर आपने देखा होगा कि हमारे घर में छोटे बच्चे होते हैं या हम ही लोग कभी कुछ रेसिपी वगैरह देखते हैं और आपने देखा होगा छोटे बच्चे तो बहुत ज़्यादा झुक कर मोबाइल देखते हैं। तो ये आपका एक मोबाइल स्टैंड की तरह काम करेगा। देखिए किस तरह से यूज़ करना है। इस तरह से आपको क्या करना है, चार्जर है ना, इसको इस तरह से देखिए रख देना है।
ये जो
रखने के बाद ये जो फ़ोन है इसको आपको इस तरह से यहाँ पर बीच में रख देना है। अब ये हमारा बहुत ही प्यारा सा एक स्टैंड बन के तैयार हो चुका है। आप जब चाहें जिधर चाहें इसे मूव कर सकते हैं। ये दोस्तों कुछ ऐसे छोटे छोटे से जुगाड़ होते हैं जिनसे हमारा काम भी आसान हो जाता है और हमारे पैसे भी खर्च नहीं होते, है ना दोस्तों। बहुत ही कमाल का आइडिया, तो इसको आप ट्राई कर सकते हैं, ज़रूर से कीजिएगा। अगर आपके घर पे छोटे बच्चे हैं ना तो, तो ये ट्रिक आपके बहुत ही ज़्यादा काम आने वाला है। दोस्तों बढ़ते हैं अपने अगले यूजफुल ट्रिक की तरफ। दोस्तों कई बार हमारा जो टॉयलेट होता है उसमें देखा होगा आपने बहुत ही ज़्यादा बैड स्मेल आने लगती है, साथ ही छोटे-छोटे से कीड़े भी आना शुरू हो जाते हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा डरावने होते हैं। कई बार जब बच्चे इन्हें देख लेते हैं तो टॉयलेट में जाना बिल्कुल भी पसंद नहीं करते हैं। साथ ही साथ दोस्तों टॉयलेट को क्लीन करना किसी को भी पसंद नहीं होता है, कोई भी फैमिली मेंबर इसे क्लीन करना नहीं चाहता है। तो आज मैं इसे क्लीन करने का एक ऐसा जादुई तरीका आपके साथ शेयर करूंगी जिससे आप बिना हाथ लगाए बहुत ही आसानी से अपने टॉयलेट को क्लीन कर सकते हैं।
तो दोस्तों इस
इसके लिए आपको लेना है एक प्लेट और प्लेट के अंदर आपको क्या करना है, यहाँ पर शैम्पू ले लेना है। एक पैकेट में जितना आता है ना उतना आपको शैम्पू ले लेना है। इससे बहुत ही प्यारी सी फ्रेगनेंस जो होती है ना आती है। आपको जो भी शैम्पू पसंद हो ना वो शैम्पू आप यूज़ कर लीजिएगा। अब देखिए आपको लेना है यहाँ पर baking soda. Baking soda cleaning का बहुत अच्छे से काम करता है। साथ ही आपके अगर टॉयलेट में से बहुत ज़्यादा बदबू आती है, बैड स्मेल बहुत ज़्यादा आ रही है, तो दोस्तों उसके लिए भी ये रामबाण का काम करता है। अगली चीज़ ली है दोस्तों मैंने यहाँ पर लाल मिर्ची का पाउडर। तो बिल्कुल थोड़ा सा लाल मिर्ची का पाउडर आपको ले लेना है और इसके अंदर आपको ऐड कर देना है। अगर आपके टॉयलेट से कीड़े बाहर आना शुरू हो गए हैं, बहुत ही ज़्यादा बैड स्मेल आती है, आप देखते हैं तो छोटे-छोटे से कीड़े रेंगते हुए ऊपर चले आते हैं, तो ये ट्रिक ज़रूर से फॉलो कीजिएगा। अब यहाँ पर आपको लेना है साबुन, नहाने वाला साबुन ले लीजिएगा या कपड़ा धुलने वाला साबुन ले लीजिएगा। इस तरह से गला हुआ साबुन भी आप ले सकते हैं, छोटे-छोटे टुकड़े होते हैं, या फिर इस तरह से साबुत साबुन भी ले सकते हैं। मतलब अगर आपके पास टुकड़े हैं ना तो उनका यूज़ भी हो जाता है, ठीक है। तो मैंने तो फिलहाल यहाँ पर मेरे पास एक टुकड़ा पड़ा था वही लिया है और इसको लेने के बाद हम क्या करेंगे, इसे इस तरह से कद्दूकस कर लेंगे और सारी चीज़ों को आपको क्या करना है, इस तरह से अच्छे से मिक्स कर देना है। जब आप इसे मिक्स करोगे तो ये बहुत ही पावरफुल मिश्रण हमारा बनके तैयार हो जाएगा। और इसको किस तरह से आपको यूज़ करना है चलिए देखते हैं। अब दोस्तों आपको लेना है यहाँ पर बॉटल का ढक्कन और बॉटल का ढक्कन में आपको ये जो हमारा मिश्रण है इसको इस तरह से देखिए भर देना है। अच्छे से भर दीजिएगा और जो एक्स्ट्रा है उसको आप हटा सकते हैं या फिर दूसरा एक और ढक्कन भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। ये देखिए तो मैं अच्छे से इसको इस तरह से भर देती हूँ।
तो ये देखिए दोस्तों, मैंने इसको अच्छे से भर दिया है और भरने के बाद आपको क्या करना है, लेना है एक पॉलिथीन। पॉलिथीन लेने के बाद ये जो ढक्कन है ना, इसको आपको इस तरह से इस पॉलिथीन में रख देना है। ये देखिए जैसे मैं रख रही हूँ और इस तरह से पीछे हमें क्या करना है, इसको इस तरह से खींच लेना है। इसके बाद किसी बैंड से या फिर किसी धागे से अच्छे से आपको क्या करना है दोस्तों, इसको बांध लेना है। अब देखिए दोस्तों, इसको बांधने के बाद आपको क्या करना है, इसके अंदर होल बना लेने हैं। तो किसी लकड़ी वगैरह से क्या कीजिए ना, इसमें इस तरह से आप छोटे छोटे से चार से पांच या फिर सुई से होल बनाकर तैयार कर लीजिए। और जो एक्स्ट्रा पॉलिथीन है ना, इसको आपको इस तरह से देखिए कट करके अलग निकाल देना है। अब ये देखिए, ये हमारी एक छोटी सी डिब्बी बनके तैयार हो गई है। इस डिब्बी को आपको क्या करना है दोस्तों, आपका जो फ्लश टैंक होता है ना, उसके अंदर डाल देना है। ये देखिए इस तरह से। अब इसमें जो हमने होल बनाकर तैयार किए हैं दोस्तों, उसमें से थोड़ा थोड़ा पानी निकलता जाएगा और आपका जो पूरा फ्लश टैंक है उसके अंदर भरता जाएगा। और जब भी आप टॉयलेट को यूज करोगे तो इसमें से भरा हुआ जो पानी है वो आपके टॉयलेट के अंदर जाएगा। जितनी भी बैड स्मेल है दोस्तों वो भी रिमूव हो जाएगी। साथ ही जो छोटे छोटे से कीड़े मकोड़े आते हैं आपके टॉयलेट में वो भी नहीं आएंगे। तो इस तरह से देखिए आपको ढक्कन को बंद कर देना है और जब जब आप टॉयलेट यूज करोगे आपका जो टॉयलेट है ऑटोमेटिक क्लीन होता चले जाएगा। I hope दोस्तों ये छोटा सा आइडिया आपको बहुत ज़्यादा पसंद आया हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। दोस्तों घुइया खाना तो हम सभी को बहुत ज़्यादा पसंद होता है, लेकिन इसे छीलना उतना ही ज़्यादा सरदर्दी का काम लगता है, क्योंकि जब हम इसको छीलते हैं तो आपने देखा होगा इसमें से जो इसका ये रस निकलता है वो हमारे हाथों पे लग जाता है और हाथों पे लगने के बाद इतना ज़्यादा ये खुजली करता है कि हमारे हाथ खुजाते खुजाते लाल हो जाते हैं। तो एक बहुत बढ़िया सा ट्रिक मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। बहुत पुराने ज़माने से ही हमारी मम्मी दादी नानी से यूज़ करती आ रही है। अगर आपको नहीं पता है तो ज़रूर से यूज़ कीजिएगा, जिससे आपको अरबी छीलते हुए बिल्कुल भी खुजली नहीं लगेगी। आपको देखिए क्या करना है, आपको लेना है यहाँ पर सरसों का तेल। सरसों का तेल लेने के बाद आपको क्या करना है, इस तरह से हथेली पर इसको डाल देना है और इसके बाद अपने पूरे हाथों में अच्छे से इसको मल लेना है। जब आप इसको इस तरह से मलोगे तो इसकी एक कोटिंग आपके पूरे हाथों में हो जाएगी और इसके बाद दोस्तों आप ना घुइये को छीलोगे तो आप देखोगे आपको बिल्कुल भी मिर्ची नहीं लगेगी, मतलब बिल्कुल भी ये खुजली नहीं करती है। बहुत ही यूजफुल सा आइडिया है, इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा और इसके बाद ढेरों घुइया बहुत ही आसानी से आप छील पाएंगे। तो उम्मीद करती हूँ दोस्तों आज के सारे टिप्स एंड ट्रिक्स आपको बहुत ज़्यादा पसंद आए होंगे। इसी उम्मीद के साथ आज की इस वीडियो का मैं यहीं पे एंड कर रही हूँ। वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स फैमिली में शेयर कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो कल फिर से मिलेंगे दोस्तों एक नई वीडियो में। धन्यवाद।